Hello friends, welcome to Best English Classes. मैं हूं प्रतीक तंवर और आज हम पढ़ रहे हैं एक बहुत ही important poem tonight I can write the saddest lines. इसका समरी और एनालिसिस मैं आपको दूंगा। इसे लिखा है pablo neruda ने और ये इनकी पोयम 20 के नाम से जानी जाती है। इन्होंने 20 लव पोएम्स का एक कलेक्शन दिया था, उसमें से ये पोएम 20 है। ये 1924 में पब्लिश हुई थी जब pablo neruda सिर्फ 19 साल के थे। तो ये पोएम हम लोग अब शुरू करते हैं। सबसे पहली जो इसकी लाइन है वो है tonight I can write the saddest lines. Right, for example the night is shattered and the blue stars shiver in the distance. The night wind revolves in the sky and sings. Tonight I can write the saddest lines. I loved her and sometimes she loved me too. पहले इतने पार्ट को समझते हैं। तो pablo neruda यहाँ पे कह रहे हैं कि मैं आज की रात अपनी सबसे दुखी कविता लिखूंगा। मैं ऐसा भी कुछ लिख सकता हूँ कि रात को आसमान कहीं दूर ट्रैम्बल करते हुए नीले तारों से भरा हुआ है, जो हवाएं हैं वो रात को आसमान में गोल गोल घूम रही हैं, एक गीत जैसी लग रही हैं। मैं आज रात को सबसे दुखी कविता लिखूंगा। मैंने उसे प्यार किया और कभी-कभी उसने भी मुझे वापस प्यार किया। अब हम आगे देखते हैं। Through nights like this one, I held her in my arms. I kissed her again and again under the endless sky. She loved me sometimes and I loved her too. How could one not have loved her great still eyes? अब हम इस आगे के पार्ट को समझते हैं। तो यहाँ पे वो कह रहे हैं कि I used to hold her in my arms. मैं आज ही की रात की तरह ही किसी रात को उसको अपनी बाहों में रखता था और मैंने उसको कई बार किस किया इस कभी ना ख़त्म होने वाले आसमान के नीचे। उसने मुझे प्यार किया था और कभी-कभी मैंने भी उसे वापस प्यार किया था। ये इम्पॉसिबल था कि उसकी गहरी रुकी हुई, स्टिल यानी रुकी हुई आँखों से प्यार ना हो। और फिर से वही लाइन रिपीट होती है, today I can write the saddest lines. To think that I do not have her, to feel that I have lost her, to hear the immense night still more immense without her. And the verse falls to the soul like dew to the pasture.
आगे वो कह रहे हैं मैं आज सबसे दुखी कविता लिखूंगा रात को। आ, मुझे यकीन नहीं हो रहा है कि अब वो मेरे पास नहीं है, मैंने उसे खो दिया है। ये कभी ना ख़त्म होने वाली रातें और भी बड़ी दिखने लगी हैं क्योंकि अब वो चली गई है। कविता मेरी आत्मा के ऊपर ऐसे फॉल होती है जैसे कि कोई सुबह की ओस की बूंदें घास के ऊपर गिरती हैं। आगे वो कह रहे हैं what does it matter that my love could not keep her, the night is shattered and she is not with me, this is all, in the distance someone is singing, in the distance my soul is not satisfied that it has lost her. आगे वो कह रहे हैं कि इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता यदि मेरा प्यार उसके लिए काफ़ी नहीं था। ये तारों वाली रात है और वो यहाँ नहीं है। मैं उसकी आवाज़ सुन सकता हूँ कहीं दूर दूर गाते हुए, बहुत दूर। मेरी आत्मा दुखती है क्योंकि मैंने उसे खो दिया है। My sight searches for her as though to go to her, my heart looks for her and she is not with me. The same night whitening the same trees, we of that time are no longer the same. मेरी आत्मा दुखती है, उसके बाद में है, मेरी आंखें अभी भी उसे ढूंढती हैं और चाहती हैं उसको मेरे पास लाना। मेरा दिल भी उसे ढूंढता है पर वो यहाँ नहीं है। ये रात वैसी ही थी, ये रात वैसी ही है जैसी कि तब थी जो हम साथ में बिताते थे। वैसी ही मूनलाइट, वैसे ही कुछ पेड़ चमक रहे हैं, पर वो और मैं, वो लोग जो साथ में इन रातों को बिताते थे, अब वो बदल गए हैं। मतलब अब वो मेरे पास नहीं है। I no longer love her, that's certain, but how I loved her. My voice tried to find the wind to touch her hearing. Another's, she will be another's, like my kisses before. Her voice, her bright body, her infinite eyes. अब मैं उसे और प्यार नहीं करता, ये बात तो सर्टन है, पक्की है, पर मैंने उसे बहुत प्यार किया था। मेरी आवाज़ ने कोशिश की थी कि वो हवाओं से ट्रैवल करे ताकि वो मुझे सुन सके। वो अब किसी और की गर्लफ्रेंड बन जाएगी, किसी और की, जैसी कि वो मैंने उसे किसेस किए उससे पहले थी, किसी और की। उसकी आवाज़, उसका चमकती बॉडी, और उसकी वो गहरी आँखें। I no longer love her, that's certain, but maybe I love her. Love is so short, forgetting is so long. Because through nights like this one I held her in my arms. My soul is not satisfied that it has lost her. Though this be the last pain that she makes me suffer, and these the last verses that I write for her. वो कह रहे हैं I definitely don't love her now, ये बात तो श्योर है, बट फिर भी मैं जब सोचता हूँ तो मुझे लगता है शायद करता हूँ मैं उससे प्यार। प्यार कितना तेज़ी से चला जाता है, बट मूव ऑन होना उसमें बड़ा लंबा समय लगता है, भूलना आसान नहीं होता किसी को। क्योंकि आज जैसी रातों में जब तुम मेरी बाहों में होती थी मुझे याद आती है, और तब मेरी आत्मा दुखती है क्योंकि मैंने तुम्हें खो दिया है। चाहे ये मेरा लास्ट पेन हो जो तुमने मुझे दिया है, चाहे ये मेरी लास्ट सैड लाइंस हो जो मैंने तुम्हारे बारे में लिखी हैं। सो फ्रेंड्स, ये थी ये पोएम। इसकी थीम है लव, मेमोरी, हार्ट एक, दिल का दुखना। और यदि आप में से हाल ही में किसी का ब्रेकअप हुआ है तो शायद आप इसको अच्छे से फील कर पाए होंगे। जहाँ तक लिटरेरी टर्म्स की बात है तो इसमें कई अच्छे लिटरेरी टर्म्स का यूज़ हुआ है। जैसे कि ये एक एलेगोरी है, मतलब इसमें कई हिडन मीनिंग है। ऊपर से दिखने पर तो ये एक ब्रेकअप वाली पोएम दिखती है, बट इसके अंदर कई गहरे मोरल, स्पिरिचुअल, पॉलिटिकल मीनिंग छुपे हुए होते हैं। ये सिंबॉलिक करैक्टर्स होते हैं इसमें। साथ ही इसमें एलिट्रेशन है, कई जगह हमने एलिट्रेशन देखा है इसमें, अनुप्रास अलंकार, पहले अक्षर रिपीट हुए हैं। इसके अलावा भी इसमें एल्यूजन है, एनाक्रॉनिज्म है, एनालॉगी भी देखने को मिलती है हमें। जैसे यहाँ पे वो किसी और चीज़ को लाइक कर रहा है, बट एक्चुअल में उसको लाइक करने से वो कुछ और बड़ा आइडिया एक्सप्लेन करना चाह रहा है। सो, इस तरीके से कई इसके अंदर लिटरेरी टर्म्स यूज़ में आए हैं। I hope ये टॉपिक आपको समझ में आ गया होगा। यदि चैनल पे नए हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दो। लिटरेचर के स्टूडेंट हो तो ये चैनल तुम्हारे लिए बहुत फ़ायदेमंद है। एक बार प्लेलिस्ट ज़रूर चेकआउट करना। काम पसंद आया तो वीडियो को लाइक करो और कमेंट बॉक्स में जल्दी से अपना फीडबैक दो। Thank you so much. All the best for your exams.